अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कसूरी आलू की रेसिपी, जो कि बहुत ही इजी है। अगर आपको हरी सब्ज़ी खाने का मन है और घर में कोई हरी सब्ज़ी अवेलेबल नहीं है तो आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर फॉलो करिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए इसे जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने बर्तन रख दिया है गर्म होने के लिए। इसमें डालेंगे आधा खाने का चम्मच तेल। जब तेल गर्म हो जाएगा तो हम इसमें डालेंगे तीखी वाली लाल मिर्चें और इसका कलर चेंज होने तक हमें फ्राई कर लेना है ताकि अंदर से अच्छे से फ्राई हो जाए। तो ये देखिए इसका कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है तो हम इसे निकाल लेंगे एक अलग प्लेट में। और अब इसी गर्म तेल में हम डालेंगे एक तड़के का सामान। तो इसमें हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच ज़ीरा, एक चौथाई चम्मच हींग, कुछ करी पत्ते, एक तड़के वाली लाल मिर्च और ज़रा सी राई के दाने। सारा का सारा इसमें डाल देंगे और कुछ सेकंड के लिए इसे फ्राई कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून लहसुन, सिर्फ लहसुन डालना है, अदरक नहीं डालना है। और ये क्रश किया हुआ, कूटा हुआ लहसुन है, आप इमाम दस्ते में कूट लीजिए कुछ छः से सात कलियाँ और डाल दीजिए। तो वन टेबल स्पून ये लहसुन हो गया कुटा हुआ। तो अब हम इसमें डाल देंगे आलू। यहाँ पर मैंने चार मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं और इसे मोटे मोटे क्यूब्स में मैंने काटा था, अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे। और अब हम इसमें डालेंगे हाफ़ टी स्पून हल्दी, सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट, और रेड चिल्ली पाउडर डालेंगे हम एक चौथाई चम्मच या आधी चम्मच से भी कम। और अच्छे से इसे एक बार मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे टमाटर। तो यहाँ पर मैं एक बड़े साइज़ का टमाटर ले रही हूँ, दो हरी मिर्ची और ये जो तीखी वाली लाल मिर्ची जिसे हमने फ्राई कर लिया था, इसे जो है टमाटर के साथ अच्छे से चूर लेना है बिल्कुल हाथ की मदद से, इस तरह से, क्योंकि फ्राई होकर बिल्कुल कुरकुरी सी हो गई है। तो इस तरह से इसे बिल्कुल चूर लेंगे हाथों से। इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है जब आप इस तरह से मिर्ची फ्राई करके सब्ज़ी में डालेंगे तो आपकी सब्ज़ी का जो टेस्ट है वो बिल्कुल बदल जाएगा। तो इस तरह से देखिए मैंने मिर्चियाँ चूर ली हैं टमाटर के साथ अच्छे से, और ये सारा का सारा टमाटर मिर्ची हम डाल देंगे आलू में। और अब इन तमाम चीज़ों को आपस में अच्छी तरह से मिला लेना है। तो अच्छी तरीके से हमने मिला लिया है। अब हम इसे ढककर पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने को छोड़ देंगे ताकि जो आलू हैं वो एटी परसेंट तक कुक हो जाए अच्छे से। तो ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं और मैं अब इसे खोल रही हूँ। आप देख सकते हैं मैंने इसमें पानी वगैरह कुछ नहीं डाला और आलू जो है वो गल चुके हैं अच्छे से, एटी परसेंट कुक हो चुके हैं। तो अब चूँकि हम कसूरी आलू बना रहे हैं तो हम इसमें डालेंगे कसूरी मेथी। अगर आपके घर पे सब्ज़ी नहीं है तो आप ये ज़रूर इस्तेमाल करें। एक मुट्ठी है, चम्मच की मदद से देखेंगे मेजरमेंट में तो थ्री टेबल स्पून कसूरी मेथी है। और इसे क्रश नहीं करना, इसे ऐसे ही डाल देना है। डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से आप मिला लेंगे।
और अब हम इसमें डालेंगे बिल्कुल ज़रा सा पानी, क्योंकि दो से तीन मिनट के लिए हमें दम देना है तो एक चौथाई कप से भी कम पानी डालेंगे। अच्छे से मिक्स करके कुछ दो से तीन मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे, ताकि जो कसूरी मेथी की खुशबू है वो सब्ज़ी में, आलूओं में अच्छी तरीके से आ जाए। तो अब इसे दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर दम दे देना है। सो फाइनली दो से तीन मिनट हो चुके हैं और ये देखिए सब्ज़ी बिल्कुल डन है, बिल्कुल तैयार हो चुकी है सब्ज़ी। हमें बिल्कुल इसी तरीके से सूखी सूखी सब्ज़ी बनाना है तो आप इसे ट्राई ज़रूर करें। अगर घर में मन कर रहा है हरी सब्ज़ी खाने का और हरी सब्ज़ी नहीं है तो आप इस तरह से कसूरी मेथी जो है आलू में डालकर बनाइए, या आप इसके साथ झींगा प्रॉन्स वगैरह भी बना सकते हैं। बहुत अच्छा लगेगा, बहुत टेस्टी रेसिपी है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी पसंद आती है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.